कि निठाबर थी जिसने एक इसलामी बहन नहीं पूछा था कि काम वगएरा घर के निप्टानी की वज़या से जो है ठकन जादा हो जाती रात को ग्यारा बारा भी तक फिरी होते हैं और फिर सहरी में जगना होता है और तरावी छोड़ भी नहीं सकते हैं तो ऐसी सूरत में कि तरावी को बैटके पढ़ सकते हैं या इतनी थकान हो कि खड़ा होना दुश्वार हो तो कि तरावी बैटके पढ़ेंगे तो तरावी अदा हो जाएंगी या फिर नहीं होंगी देखें तरावी के बारे में हुकम ये है कि नमाज फर्ज और वाजिब के अंदर कियाम जो है वो लाजमी होता है कि इसमें खड़े होकर ही पढ़ना होगा और बगएर खड़े हुए बगएर उजर इसमें अगर बिना मजबूरी के खड़े होके नमाज अगर आदमी नहीं पढ़ी तो नमाज उसकी जो है वो न नहीं होगी हाँ अगर कोई मजबूरी है बैटके पढ़ेंगे तो फिर ये नमाज फर्ज और वाजब भी हो जाएंगे मगर इनके अलावा तमाम बलके सुन्नत फजर भी इसी में शामिल है कि उनके अंदर भी कयाम जो है करना पड़ेगा अगर बहुत सख्त मजबूरी है तो बैट सकते हैं वरना नहीं के अंदर कयाम जो है वो जरूरी है इसके अलावा तमाम जितनी भी सुन्नत होती हैं सुन्नत मौकदा हो या फिर नफिल हो तमाम नमाजों को अगर बैटके पढ़ेंगे तो नमाज अदा हो जाएगी मगर ये के सवाब के अंदर कमी होगी तो इस बिल्फर्स किसी ने पढ़ दी तो उसको दोहराने की भी जरूर नहीं, उसकी तरावी का जो जिम्मा है, उस रात का वो अदा हो जाएगा, बैटकर तरावी पढ़ने से भी, मगर सवाब में भी कमी आएगी, और साथ में ये फैल मकरू है, शरीयत को ना पसंदीदा है, तो इ इतनी खड़े होके पढ़ सकते हैं, उतनी खड़े होके पढ़ें, फिर बाकी वो बैटके पढ़ सकते हैं, इस तरह गुंजाईश में हो सकती है, मगर बेवज़ा कि ये आदद बनाना सिरफ अपनी सहुलियत की वज़़े से कि हमेश्गी तरावी के ओपर ये करना कि बैट हो जाएगी?